तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं, अगर आपके भी मोबाइल फ़ोन के अंदर रिसेंट बार में कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पे आपका देखने को मिलता है या आप रिसेंट में लगा के रखते हैं और वह एप्लीकेशन जब आप ओपन करते हैं तो आपके भी मोबाइल फ़ोन के अंदर रिसेंट ऐप ओपन करने पर रीलॉन्च होता है, आपका एप्लीकेशन फिर से ओपन होने लगता है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व करेंगे वही मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिरकार recent app relaunch problem कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं। जैसे हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पे हमारे रिसेंट बार में हमारा यूट्यूब लगा हुआ है, हमारा क्रोम ब्राउजर लगा हुआ है और यहाँ पे हम अपना यूट्यूब अगर ओपन करते हैं तो हमारा यूट्यूब यहाँ पे रीलॉन्च हो जाता है। अगर हम यहाँ पे अपना ब्राउजर ओपन करते हैं तो हमारा ब्राउजर यहाँ पे रीलॉन्च ओपन हो जाता है, यानी कि फिर से ओपन हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी और इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व करेंगे वही मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो वीडियो थोड़ा ध्यान से और पूरा वीडियो आपको देखना पड़ेगा, तभी आपको पता चलेगा कि आखिरकार recent app relaunch problem कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर आपको सेटिंग अपना ओपन कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे सेटिंग ओपन कर लेंगे, ओपन करने के बाद आपके सामने सेटिंग ओपन कर आ जाएगा। यहाँ पे आपको करना क्या है, आपको नीचे आना है। जैसे आप नीचे आएंगे यहाँ पे आपको एक सेटिंग मिलेगी एडिशनल के नाम से, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करेंगे, नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक सेटिंग डेवलपर ऑप्शन के नाम से। अगर ये सेटिंग देखने को नहीं मिलती है तो आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको अपने मोबाइल फोन के अबाउट फोन पे क्लिक करना है। जैसे आप अबाउट फोन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे मिल जाएगा आपको M I U I version. अगर कोई अदर मोबाइल फोन यूज करते हैं तो वहां पर भी आपको एक वर्जन के नाम से सेटिंग मिलेगी। उस पर आपको कम से कम आपको यहाँ पे सात बार लगातार टैप करना है और यहाँ से आपका डेवलपर सेटिंग ओपन हो जाएगा और वो सेटिंग आपके एडिशनल सेटिंग के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से हम अपना एडिशनल सेटिंग ओपन करते हैं। यहाँ पे मैंने अपना एडिशनल सेटिंग ओपन किया, यहाँ पे आपको नीचे आना है और यहाँ पे मिल जाएगा आपको डेवलपर ऑप्शन सेटिंग, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। आपके सामने इस तरह का पेज आने के बाद आपको नीचे आना है। जैसे आप यहाँ पे नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको एक सेटिंग देखना है, आपको उसी सेटिंग को यहाँ पे आपको बंद करना है। गलती से आपने उस सेटिंग को इनेबल कर दिया होगा तो आपको नीचे आना है। जैसे आप यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपको वो सेटिंग देखने को मिल जाएगी। तो देख सकते हैं हमारे सामने वो सेटिंग आ चुकी है। यहाँ पे देखने को मिलेगा बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखने को मिलेगा नो बैकग्राउंड प्रोसेस, तो आपको इसे यहाँ पे नहीं करना है, आपको यहाँ पे स्टैंडर्ड लिमिट पे क्लिक करना है। इससे दोस्तों क्या होता है कि आपके बैकग्राउंड के सारे के सारे एप्लीकेशन पूरी तरीके से ऑफ हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं।
बैकग्राउंड में रन नहीं करते हैं तभी आपका एप्लीकेशन फिर से रिलॉन्च होता है जब आप उसे ओपन करते हैं। अब हम देखते हैं कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं। तो यहाँ से हम बैक आते हैं। बैक आने के बाद यहाँ से मैं अपना यूट्यूब ओपन करता हूँ। तो देख सकते हैं हमारा यहाँ पे अभी यूट्यूब यहाँ पे रिलॉन्च हो रहा है और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं। तो देखने को मिलेगा हमारा यूट्यूब यहाँ पे रिलॉन्च हो चुका है। अब अगर यहाँ से मैं इसे साइड में लगाता हूँ, रिसेंट में लगाता हूँ और यहाँ से मैं अपना क्रोम ब्राउजर ओपन करता हूँ तो हमारा क्रोम ब्राउजर भी एक बार रिलॉन्च होगा और अब यहाँ पे आपका कोई भी एप्लीकेशन रिलॉन्च नहीं होगा। या तो आपके मोबाइल फोन के अंदर जितने सारे यहाँ पे आपके रिसेंट ऐप लगे हुए हैं इन्हें आपको यहाँ पे बैक कर देना है और फिर से अपना कोई भी एप्लीकेशन ओपन कीजिए, आपका सारा का सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और हम आप यहाँ पे यूट्यूब ओपन करते हैं और देखते हैं हमारा relaunch problem सॉल्व हुआ या नहीं। तो देख सकते हैं हमारा यूट्यूब ओपन हो चुका है और यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन हमारा फिर से ओपन नहीं हो रहा है, देख सकते हैं। तो ऐसे आप अपने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।